रायसेन बेगमगंज से हमारे संवाददाता Sharad Sharma की स्पेशल रिपोर्ट। begumganj नगर एवं ग्रामीण क्षेत्र में तेरह लोगों की रिपोर्ट आई पॉजिटिव, जिनमें पाँच की दूसरी रिपोर्ट पॉजिटिव शामिल है। begumganj लोग कोरोना संक्रमण से बेफिक्र हो चुके हैं, ना सोशल डिस्टेंसिंग देख रहे हैं, ना मुंह पर मास्क लगा रहे हैं। पूरे नगर begumganj में सिर्फ पांच परसेंट लोग ही मास्क लगा के घूम रहे होंगे। एक बार फिर क्षेत्र में नगर के छह ग्रामीण क्षेत्रों में दो लोगों की कोरोना रिपोर्ट पॉजिटिव आई है। वहीं वे पांच मरीज ऐसे हैं जिनकी पूर्व में कोरोना रिपोर्ट पॉजिटिव आई थी और उनकी सेकंड रिपोर्ट भी पॉजिटिव आई है। नए मरीजों में वार्ड नंबर ग्यारह में चार मरीज एक ही परिवार के हैं, जिनमें से एक पूर्व हिंदू युवा सेवा दल अध्यक्ष एवं एक पूर्व हिंदू उत्सव समिति अध्यक्ष भी शामिल है। वार्ड नंबर दो में मां बेटे की रिपोर्ट पॉजिटिव आई है, तो जेल के प्रधान आरक्षक की सेकंड रिपोर्ट भी पॉजिटिव आई है, जबकि वे भोपाल में एडमिट हैं। ग्राम धौलपुर में पति पत्नी की रिपोर्ट पॉजिटिव है। वार्ड नंबर सत्रह और वार्ड नंबर चार में जिन चार मरीजों की पहली रिपोर्ट पॉजिटिव आई है और उनकी दूसरी रिपोर्ट भी पॉजिटिव पाई गई। प्रशासनिक लापरवाही, उक्त तेरह को पॉजिटिव रिपोर्ट रविवार देर शाम जारी हुई, लेकिन सोमवार की शाम चार बजे तक जो नए मरीज थे उनके में से पूर्व चार कंटेनमेंट एरिया के अंदर के हैं, जबकि दो नगर के और दो ग्रामीण क्षेत्र के नए मरीज हैं। यह कंटेनमेंट एरिया नहीं बनाया जा सकता, उसकी तैयारियां चल रही थी। इसका नतीजा यह निकला कि एक मरीज का पुत्र तहसील के आसपास घूमते हुए नजर आया। कोरोना वायरस संक्रमण का प्रभाव नगर में बढ़ता जा रहा है। पूर्व में चालीस पॉजिटिव मरीज निकल चुके हैं, जबकि एक कोरोना पॉजिटिव मरीज की भोपाल के हमीदिया अस्पताल में इलाज के दौरान मौत हो चुकी है, जो इंदौर से संक्रमित हुए थे। अब तक पाए गए मरीज पॉजिटिवों में वार्ड क्रमांक चौदह शीपर मोहल्ले में सबसे ज्यादा नौ, वार्ड क्रमांक ग्यारह में पांच, वार्ड क्रमांक सत्रह में चार, वार्ड क्रमांक सोलह में तीन, वार्ड क्रमांक दो में दो, जेल सहित पांच मरीज वार्ड एक, दो, वार्ड पांच, दो, वार्ड बारह एवं पंद्रह में एक एक पॉजिटिव मरीज पाए गए, जबकि अन्य गांव में इक्का दुक्का ही पाए गए हैं। प्रशासनिक अमले की लापरवाही सामने आ रही है, जबकि नए मरीजों को यहां सिर्फ एएनएम को ही भेजकर अपनी जिम्मेदारी से पल्ला झाड़ लिया है। ना तो उन्होंने साथ प्रशासनिक अमला है और ना ही पुलिस बल है। तहसील के नागरिक एवं ग्रामीण क्षेत्रों में अब तक कोरोना वायरस के संदिग्ध लोगों के 2006 सैंपल लेकर जांच के लिए भोपाल मेमोरियल हॉस्पिटल भेजे जा चुके हैं, जिनमें से सोमवार को बावन लोग कोरोना वायरस से संक्रमित पाए गए थे। शेष सैंपल की रिपोर्ट नेगेटिव आई थी। वर्तमान में 17 कोरोना वायरस पॉजिटिव मरीज कोविड सेंटर एवं पांच चिरायु हॉस्पिटल में भोपाल में भर्ती हैं, जबकि शेष 35 पॉजिटिव मरीज ठीक होकर अपने घर आ चुके हैं। स्वास्थ्य अमला ग्राम धौलपुर एवं नागरीय क्षेत्र के संबंधित मरीजों के परिजनों की संदिग्ध लोगों के सैंपल कलेक्ट करने के लिए प्रारंभिक जांच में जुटा। प्रशासनिक अमला साथ नहीं होने के कारण उन्हें दिक्कतों का सामना भी करना पड़ रहा है। इस संबंध में तहसीलदार शत्रुघ्न सिंह का कहना है, लापरवाही बरतने वाले कर्मचारियों को बख्शा नहीं जाएगा। यदि कंटेनमेंट एरिया बनाने में देरी हुई तो स्वा तो तत्काल बनाया जाएगा। अगर स्वास्थ्य अमले को पुलिस की जरूरत है तो भेजा जाएगा। राजस्व की टीम स्वास्थ्य अमले के साथ नागरिक और ग्रामीण क्षेत्र में पहुंच रही है। रायसेन बेगमगंज से हमारे संवाददाता शरद शर्मा की रिपोर्ट। रायसेन उदयपुरा से हमारे संवाददाता तारकेश्वर शर्मा की रिपोर्ट। कीचड़ में खाट पर मरीज को ले जाते परिजन, आजादी से लेकर आज तक कीचड़ में रही है जिंदगी। रायसेन जिले के उदयपुरा में तहसील के ग्राम कैकड़ा में बीमार महिला को खाट पर डालकर कीचड़ भरे रास्ते से जाने को मजबूर है। आजादी से लेकर आज तक कीचड़ में रहने को मजबूर, पंचायत ने नहीं की आज तक नहीं बनाई सड़क। रायसेन जिले के उदयपुरा तहसील के ग्राम पंचायत कैकड़ा में ग्रामीणों को नहीं मिली आजादी से लेकर आज तक सड़क। कीचड़ और नाले से होकर आना जाना पड़ता है। बीमार व्यक्ति को खाट पर रखकर इलाज के लिए ले जाना पड़ता है। बीमार महिला को कीचड़ में खाट पर रखकर देवरी इलाज के लिए ले जाना पड़ा। उदयपुरा मुख्यालय से 18 किलोमीटर दूर ग्राम कैकड़ा में नहीं है सड़कें, कीचड़ में ही निकलकर जाना पड़ता है। उदयपुरा रायसेन से हमारे संवाददाता तारकेश्वर शर्मा की रिपोर्ट।